सुरभि अपने पति वरुण और छोटी बेटी मीनू के साथ रहती है। वरुण एक शराबी और लड़कीबाज आदमी होता है और वह दूसरी लड़कियों के साथ अय्याशी करता रहता है। एक दिन, वरुण, तुम्हारे शर्ट पर यह किस लड़की के लिपस्टिक के निशान है और यह बाहर क्या गुल खिला रहे हो? ये सब करते हुए तुम्हें शर्म नहीं आती क्या? हाँ नहीं आती। क्या कर लेगी तू? अपने काम से काम रख, मैं बाहर कुछ भी करूं, तुझे क्या? अरे हमारी एक छोटी बेटी है वरुण, तुम एक पिता होकर भी ये सब कर रहे हो, छी, लानत है तुम पर। तेरी तो ज्यादा मुंह चला रही है तू, ये ले। इतना कहकर वरुण उसे थप्पड़ मारता है और सुरभि और मीनू को घर से बाहर निकाल देता है। सुरभि मीनू को लेकर अपने मायके चली जाती है और जब सुरभि का भाई शौर्य और भाभी दीपिका ये सब देखते हैं तब वो दोनों भी हैरान रह जाते हैं। सुरभि, ये क्या हो गया तुम्हें और ये मीनू क्यों रो रही है? सुरभि, बच्चे क्या हो गया है तुझे, कुछ तो बोल, क्यों इतना रो रही है? शौर्य भैया, दीपिका भाभी, वो वरुण, वो वरुण ने। सुरभि रोते रोते शौर्य और दीपिका को सब कुछ बता देती है, जिसके बाद वो दोनों वरुण पर बहुत गुस्सा हो जाते हैं। दीपिका एक लॉयर होती है और वो सुरभि को हिम्मत देते हुए कहती है, तुम्हें घबराने की कोई जरूरत नहीं है सुरभि, मैं हूं ना, मैं लड़ूंगी अपने ननंद के लिए, उसके हक और हिस्से के लिए। अब तुम उस हैवान के साथ नहीं रहोगी, तुम्हें उसे छोड़ना ही होगा और वो भी हमेशा हमेशा के लिए, लेकिन इतनी आसानी से नहीं, तुम अपना हिस्सा लाओगी। हाँ सुरभि, तुम उसे डिवोर्स दे दो, अब यही एक रास्ता है। मन तो कर रहा है कि उसकी अभी जाकर जान ले लूं। नहीं शौर्य, गुस्से में कुछ करोगे तो सही नहीं होगा। मैं तलाक के कागजात तैयार करती हूँ, तुम चिंता मत करो। ठीक है भाभी, मैं उस रिश्ते से मुक्त होना चाहती हूँ, मुझे नहीं रहना उस शैतान के साथ, वो मुझे हर हफ्ते ऐसे ही मारता है। अब तो मैं उसे हर हाल में तलाक देकर ही रहूंगी। फिर दीपिका डिवोर्स पेपर्स तैयार करती है और सुरभि वरुण के घर जाकर अपना सारा सामान लेकर आती है और वो डिवोर्स नोटिस उसके मुंह पर मारती है। Divorce notice? हाँ वरुण, अब मैं तुम जैसे गिरे हुए बेशरम आदमी के साथ एक पल भी नहीं रहना चाहती। चुपचाप मुझे डिवोर्स दे दो, फिर तुम्हें जितनी अय्याशी करनी है करते रहो, लेकिन हाँ, डिवोर्स देकर छुटकारा मिलेगा ये गलतफहमी मत पालना। तुम्हें मुझे मेरा हिस्सा देना होगा, जिस पर मेरा और मेरी बेटी का पूरा पूरा हक है। चुप रहे तू, मैं अच्छी तरह से जानता हूँ कि ये सब तू पैसों के लालच में आकर कर रही है, ताकि तुझे मुझसे ढेर सारा पैसा मिले। गिरी हुई है तू, लेकिन मैं तुझे डिवोर्स नहीं दूंगा, कभी नहीं दूंगा, इसलिए जो करना है कर ले। क्या? चल अब निकल यहाँ से, निकल चल। वरुण फिर से सुरभि को मारने जा ही रहा होता है कि तभी वहां पर शौर्य आ जाता है और वो वरुण को मारने लगता है। तेरी इतनी हिम्मत! सुरभि तुम ठीक तो हो ना? हाँ भाभी। कान खोलकर सुन ले वरुण, चुपचाप मेरी बहन को डिवोर्स दे दे और उसे इस घटिया रिश्ते से आजाद कर दे, वरना मैं तुझे जीने लायक नहीं छोड़ूंगा। <laughs> अरे नालायक आदमी, हंस क्या रहा है? तुम लोगों को जो करना है कर लो, जो उखाड़ना है उखाड़ लो, लेकिन मैं सुरभि को डिवोर्स नहीं दूंगा। नहीं मतलब नहीं। इतना कहकर वरुण उन डिवोर्स पेपर्स को फाड़ देता है और वो तीनों अपने घर आ जाते हैं। ये सब देखने के बाद सुरभि बहुत चिंतित हो जाती है और वह खाना भी नहीं खाती। फिर दीपिका उसकी थाली लेकर उसके कमरे में जाती है। सुरभि, तुम अगर खाना नहीं खाओगी तो कमजोर पड़ जाओगी और ये वक्त कमजोर पड़ने का बिल्कुल भी नहीं है। तो फिर मैं क्या करूं भाभी, मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। मीनू का भविष्य पड़ा है, मैं अकेले क्या करूंगी, कैसे करूंगी? मुझे वो निकम्मा डिवोर्स भी नहीं दे रहा। देगा, बिल्कुल देगा, उसे डिवोर्स देना ही पड़ेगा। मैं एक लॉयर हूँ और मैं अच्छी तरह से जानती हूँ कि किस केस को कैसे जीता जाता है। और इस केस में वरुण का वीक पॉइंट है उसकी अय्याशी। वो हर रात क्लब में जाकर पार्टी करता है और फिर लड़कियों के साथ होटल जाकर अय्याशी। फिर इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये है कि हम उसे उसके इसी वीक पॉइंट के जरिए फंसाएंगे और उसे ना चाहते हुए भी तुम्हें तलाक देना ही होगा, क्योंकि तुम्हारे पास उसके खिलाफ ठोस सबूत होगा। शादीशुदा होकर भी वो ये सब नहीं कर सकता और ये तुम्हारे बदन पर निशान, ये भी तुम्हारे पास सबूत है। थैंक यू सो मच भाभी, आप और भैया हो, इसीलिए मुझे इतनी हिम्मत मिल रही है, वरना मैं ये लड़ाई अकेले लड़ ही नहीं पाती। तुम बस हार मत मानो और हिम्मत बांधे रखो, सच्चाई की हमेशा ही जीत होती है, ये बात याद रखना। और मैं तुम्हें तुम्हारा मान और तुम्हारा हिस्सा तो दिला कर ही रहूंगी। सुरभि और दीपिका दोनों एक दूसरे के गले लगती है, जिसके बाद दीपिका सुरभि को अपने हाथों से खाना खिलाती है। तभी वहां पर दीपिका का बेटा अंश और मीनू आ जाती है। मामी मामी मुझे भी खिलाओ ना, और मुझे भी मम्मा। ठीक है आओ बेटा मेरे बच्चों। फिर अगले दिन दीपिका जानबूझकर ऑफिस के बाद वरुण का पीछा करते हुए क्लब पहुंचती है, जहां पर वो बाकी लड़कियों के साथ हद से ज्यादा करीब होता है। यही सही मौका है, अभी इसकी फोटोज खींच लेती हूँ, फिर इसके पास अपनी अच्छाई साबित करने के लिए कुछ भी नहीं बचेगा। फिर दीपिका फोटोज क्लिक करती है, जिसके बाद वो लोग नई डिवोर्स नोटिस बनाकर वरुण के घर पर भेजती है और साथ ही वो उसे व्हाट्सएप पर फोटोज भी भेजती है। ओ शिट, ये दीपिका ने कब खींची मेरी photos? No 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 no, इनके पास तो मेरे खिलाफ अब सबूत आ गया है। नहीं, ये नहीं हो सकता। अब ये कौन कॉल कर रहा है मुझे? अननोन नंबर है। हेलो, क्यों नंदोई जी, जोर का झटका कैसे लगा? <laughs> तुझे क्या लगा वरुण के बच्चे, तू ना कह देगा और तुझे हम इतनी आसानी से छोड़ देंगे? अब तेरे पास कोई ऑप्शन नहीं बचा है, चुपचाप सुरभि को डिवोर्स दे दे। तुम सब अपने आप को समझते क्या हो? ये सब दिखाकर मुझे डराओगे, धमकाओगे और मैं डर भी जाऊंगा? अपनी बकवास भरी बातें बंद करो। मीनू सिर्फ सुरभि की बेटी नहीं है, तुम्हारी भी है और तुम्हें वो स्वीकार नहीं है ये कहकर नहीं चलेगा। अगर तुम उसके पिता हो तो बेटी को उसका हक और हिस्सा तो देना ही होगा और साथ ही बीवी को भी। तुम्हें हम इतनी आसानी से नहीं छोड़ेंगे, समझ गए तुम? शायद इन लोगों को सबक सिखाने का वक्त आ गया है। इस सुरभि में तो बहुत हिम्मत आ गई है, उसकी हिम्मत को तो तोड़ना ही होगा। फिर अगले दिन वरुण देखता है कि दीपिका और शौर्य दोनों घर के बाहर जा रहे हैं और वो मौके का फायदा उठाते हुए घर के अंदर चला जाता है और सुरभि पर चिल्लाने लगता है। तुम क्यों बहुत पर निकल आए हैं तेरे, अब तो रुक, आज तो तेरे पर काट ही दूंगा। फिर वरुण उसे मारने लगता है। मांगेगी डिवोर्स मुझसे? मांगेगी? नहीं नहीं वरुण, मुझे तुमसे डिवोर्स नहीं चाहिए। सुरभि को इस हाल में देखकर मीनू और अंश बहुत डर जाते हैं। मम्मी, मेरी मम्मी, अंश भैया, देखो ना पापा कैसे मम्मी को मार रहे हैं। तू डर मत मीनू, रुक, मैं अभी मम्मा को कॉल करके बुलाता हूँ। फिर अंश दीपिका को कॉल करता है। अरे अंश बेटा, आपने मुझे कॉल क्यों किया? और बुआ कहाँ पर है? मम्मा आप और पापा जल्दी से घर आ जाओ, फूफा जी आकर बुआ को बहुत मार रहे हैं। मीनू और मुझे बहुत डर लग रहा है मम्मा, आप प्लीज जल्दी से घर आ जाओ। क्या? आप डरो मत बेटा, मैं और पापा अभी पहुंच रहे हैं। तभी वक्त रहते ही शौर्य और दीपिका पुलिस के साथ वहां पर पहुंच जाते हैं और पुलिस वरुण को गिरफ्तार कर लेती है और उसे ना चाहते हुए भी सुरभि को डिवोर्स देना ही पड़ता है, जिसके बाद सुरभि को अपना हक और हिस्सा दोनों मिल जाते हैं। Thank you भाभी, ये सब आपके कारण ही मुमकिन हुआ है। नहीं सुरभि, इन सब में तुमने भी हिम्मत रखी है, लेकिन अब आगे से तुम्हें हर एक हैवान का खुद ही सामना करना पड़ेगा और किसी से नहीं डरोगे तुम। अरे इस देश की हर एक दूसरी औरत अपने पति के हाथ से मार खाती है और उसका अत्याचार सहती रहती है, लेकिन ये बात बहुत गलत है। अगर तुम अपने लिए आवाज नहीं उठाओगी तो कौन उठाएगा? खुद की लड़ाई खुद ही लड़नी पड़ेगी। जी भाभी, आपने तो मुझे सच में स्ट्रांग बना दिया है। आपके इस एक कदम से अब बाकी औरतें भी अपने लिए आवाज उठा पाएंगी और हर औरत को अपने हक और हिस्से के लिए लड़ना ही चाहिए, ना कि घुट घुट कर बिचारी बनकर जीना चाहिए। और इस तरह अंत में सुरभि अपनी बेटी मीनू के साथ एक नए जीवन की शुरुआत करती है। ये माँ और पापा तो भैया भाभी के लिए कितना खर्चा करते हैं, मेरे लिए कुछ पैसे बचाए हैं कि नहीं क्या पता। अभी तो मेरी शादी भी बाकी है, शादी के बाद तो मैं पराई हो जाऊंगी ना। लेकिन नहीं, मैं भी कम नहीं हूँ, मैं अपना हक लेकर ही रहूंगी। फिर रीना अपने माता पिता को अपने भाभी और भाई के खिलाफ भड़काना शुरू करती है और उसके लिए वह चुगली करती है। अरे माँ, क्या आपको पता है करण भैया ने आपके फेवरेट दुकान से साड़ी लाई है। अरे वाह, क्या बात कर रही है तू। मेरा करण भी ना मुझे खुश करने के लिए कुछ ना कुछ करते ही रहता है। अरे माँ, भैया ने आपके लिए नहीं, अपनी महबूबा के लिए साड़ी लाई है। यही तो बताने आई हूँ मैं आपको कि आपके फेवरेट दुकान में जाकर भी उन्होंने आपके बारे में तनिक भी नहीं सोचा। क्या?
ये करण ने बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। शारदा अब करण से कटी कटी सी रहने लगती, जबकि असल में करण की बीवी नव्या को वो साड़ी किसी और ने दी होती है, लेकिन रीना बड़ा चढ़ाकर चुगली करती है। अरे माँ, जरा वो सलाद तो देना। तुझे भगवान ने दो हाथ दिए हैं ना, तो खुद ही ले ले। ये आपको क्या हो गया है माँ, आप ऐसी बातें क्यों कर रही हो? शारदा कोई जवाब नहीं। फिर एक वो अपनी भाभी के पास जाकर चुगली करती। अरे भाभी, आप तो कितना अच्छा खाना बनाती हो, फिर भी पता नहीं क्यों माँ को आपके हाथ का खाना पसंद ही नहीं आता, बस कोई ना कोई कमियां निकालती रहती है। क्या माँ जी ने ऐसा कहा? ये सास तो होती ही ऐसी है, रसोई में कितनी भी मेहनत करो लेकिन बदले में ये सब सुनना पड़ता है। अब नव्या रीना की बातें सुनकर रसोई में खाना ही नहीं बनाती। अरे नव्या बहू, मेरी दवाइयों का टाइम हो गया है, अब तक तुमने मुझे कुछ खाने भी नहीं दिया, कब से देख रही हो, तुम तो फोन में ही लगी हो। हाँ माँ जी, बना दूंगी कुछ ना कुछ, वैसे भी इतनी मेहनत करके इस घर में खाना बनाने का कोई मतलब नहीं, किसी को भी कदर नहीं है, आपको तो बस नाम रखने आता है और बस बुराइयां करनी आती है। अरे नव्या बहू, ये सब तो क्या कह रही है, तेरा दिमाग तो सही है ना? हाँ माँ जी, मेरा दिमाग तो एकदम सही है, लेकिन आपका दिमाग बढ़ती उम्र के साथ खराब हो गया है और कुछ नहीं। इतना बोलकर नव्या वहां से गुस्से से चली जाती है। रहने दो माँ, भाभी को आपकी कुछ भी नहीं पड़ी। अरे अगर भैया ही इन्हें इतना सर पर चढ़ाकर रखेंगे तो फिर ये हमसे तो ऐसे ही बात करेगी। ये सारे तो बहाने हैं खाना ना बनाने के, और कुछ नहीं। हाँ रीना बिटिया, तू एकदम सही कह रही है। ये करण और नव्या बहू दोनों का रवैया दिन ब दिन बदलते ही जा रहा है, पता नहीं क्या हुआ है इन्हें। फिर एक रोज जब नव्या के माता पिता की एनिवर्सरी होती है, तभी करण और नव्या दोनों उन्हें बड़े बड़े गिफ्ट्स देते हैं। ये देख रीना जाकर अपने माता पिता से चुगली करती है। ये देखिए माँ पापा, कैसे दोनों ने व्हाट्सएप पर स्टेटस लगाया है। आज भाभी के माँ पापा की एनिवर्सरी है ना, इसीलिए। लेकिन आप दोनों की एनिवर्सरी को तो कुछ भी नहीं लगाया और ना ही कोई गिफ्ट दिया, लेकिन अपने सास ससुर को बड़े बड़े तोहफे दिए जा रहे हैं। हमारा करण तो सच में बदल गया है। सच में, जब से नव्या उसके जीवन में आई है तब से वो हमें भूल चुका है कि हम भी उसके जीवन में एक अहम हिस्सा है।
असल में तो ये दोनों तोहफे भैया भाभी ने नहीं, बल्कि भाभी के छोटे भाई ने दिए हैं। लेकिन स्टेटस के ज़रिए मैंने माँ पापा को कितना अच्छा बेवकूफ़ बनाया। <laughs> रीना अपनी चुगलियों से करण और नव्या को अपनी माँ पापा की नज़रों में गिराने की कोशिश करती ही रहती। एक दिन रीना अपने भाई के पास जाती है। अरे भैया, आपने चश्मा बनवाने के लिए पापा को पैसे क्यों नहीं दिए? उन्होंने तो खुद ने ही बना लिया चश्मा अपने पैसों से। क्या? ये तुम क्या कह रही हो? पापा तो हमेशा पैसे मुझसे ही लेते हैं, लेकिन इस बार उन्होंने ऐसा क्यों किया? शायद उन्हें आपके ऊपर बोझ ना बनना हो, इसीलिए। और वैसे भी पापा कह रहे थे कि आप तो नव्या भाभी और उनके परिवार वालों में ही बिज़ी रहते हो, आपको तो अपनी माँ पापा की कुछ पड़ी ही नहीं है। ऐसी कोई बात नहीं है। फिर करण अपने पापा के पास जाता है। पापा, आपने चश्मा बनवाने के लिए मुझसे पैसे क्यों नहीं लिए? अरे उसमें क्या हुआ बेटा, मैंने तो यूँ ही नहीं लिए, पेंशन के पैसे थे मेरे पास, तो मैंने उसी में से मेरा चश्मा करवा लिया। हाँ पापा, मैं सब समझ रहा हूँ। तुझे जो समझना है समझ ले, हमें भी सब समझ आता है। रीना की साजिश अब कामयाब होने लगती है और घर में कलेश होने लगता है। शारदा और हरिकेश करण के माता पिता उससे ठीक से बात भी नहीं करते थे। फिर एक दिन रीना सुनती है कि ऑफ़िस प्रमोशन के गिफ्ट में करण को नया टीवी मिलने वाला है। तभी इस बात को मिर्च मसाला लगाकर वो शारदा से चुगली करने जाती। अरे माँ, आपको पता है क्या, भाभी भैया से अपने बेडरूम में टीवी लगवाने के लिए कह रही थी, क्योंकि आप उन्हें ठीक से टीवी नहीं देखने देती और आपके कारण उनका जीना दुश्वार हो रहा है। क्या ये सब कहा उस चुड़ैल ने? अब तो मैं उसे हॉल में टीवी देखने ही नहीं दूँगी। जितना टीवी देखना है अपने रूम में ही बैठकर देखे। कितनी गलत सोच है बहू की। अरे शारदा तो दिन में बस दो सीरियल ही देखती है, बाकी सारा दिन तो नव्या ही टीवी चलाती है, और उसके बावजूद भी वो अपने पति से ये घटिया बातें कर रही थी। अब वो तो आपके ही बहू और बेटा है पापा, अब आप दोनों समझ जाइए वक्त के साथ साथ कैसे बदलाव हो रहा है उन दोनों में। फिर घर में नया टीवी आने के बाद बाप बेटे और सास बहू में फिर से मतभेद हो जाते हैं। एक दिन की बात, नव्या और करण अपने दोस्त के पास जाते हैं, लेकिन आते हुए उनका फ़िल्म देखने का प्लान बन जाता है और रीना उन्हें थिएटर के बाहर देख लेती। चलो जल्दी से इनकी फ़ोटो खींच लेती हूँ। फिर घर जाकर माँ और पापा को ये फोटो दिखाकर जम के चुगली करूंगी। फिर रीना उनकी फोटो खींचती है और घर जाकर वो फोटो अपनी माँ पापा को दिखाती है। देखो पापा, घर में तो कितना मुंह बनाते हैं, रूठे रहते हैं और बाहर जाकर दोनों कितना एंजॉय करते हैं। इस मूवी में तो सनी देओल है, पापा के फेवरेट हीरो। अगर भैया को थोड़ी सी भी कदर होती तो वो आपको फिल्म दिखाने ले जाते और माफी भी मांगते। हाँ रीना, तू एकदम सही कह रही है। हाँ रीना, नव्या भाभी के आने के बाद ही उनके तेवर बदले हैं। मैं तो अब भी कहती हूँ उन्हें घर से बाहर ही निकाल दो, तब जाकर उनकी अकल ठिकाने आएगी। हाँ रीना, अब मैं यही करूंगा। बस अब बहुत हुआ, मेरे घर में ये सब नहीं चलेगा। फिर रात होने पर नव्या और करण घर वापस आ जाते हैं। जिस रास्ते से आए हो उसी की ओर लौट जाओ, क्योंकि अब तुम दोनों के इस घर में कोई जगह नहीं है। हाँ, जिन बच्चों को हमारी परवाह नहीं, हमारी कदर नहीं है, हम उन्हें अपने घर में पनाह नहीं देंगे। वाह, बहुत ही अच्छा सिला दिया है आपने हमारे प्यार का। हमने तो हमेशा से ही सच्चे मन से आप दोनों से प्यार किया है, लेकिन शायद हमारी ही गलती थी वो। कितना सच्चा प्यार और कितना झूठा, ये सब हमें अच्छे से पता है। करण, चलो यहाँ से, जिस घर में हमारी इज्जत ना हो हम वहां पर नहीं रुकेंगे। हाँ हाँ, जाओ जाओ, बहुत से लिए तुम्हारे रोज रोज के बदलते रवैये। फिर नव्या और करण दोनों अपना सामान लेकर घर छोड़कर चले जाते हैं और ये सब देखकर रीना के कलेजे में ठंडक पड़ती है। आखिरकार जो मैं चाहती थी वही हुआ। अब भैया नहीं है, अब सिर्फ मेरा ही राज है और अब सारी जायदाद मेरे ही नाम होगी। लेकिन करण और नव्या के जाने के बाद शारदा और ऋषिकेश बहुत दुखी होते हैं। वो बेचारे दिन रात रोते रहते हैं और घर की रौनक ही चली जाती है। ये सब क्या हो गया जी, हमने क्या कमी रखी थी करण के प्यार में। हाँ शारदा, बहुत बुरा किया उसने हमारे साथ, सच में बहुत दुख हो रहा है मुझे। काश वो दोनों सही से रहते यहाँ पर। अब हम क्या कर सकते हैं, हमारे बच्चे हमसे दूर हो गए हैं। अपने माँ पापा को यूं दुखी देखकर रीना को बहुत बुरा लगता है और उसे अपनी गलती पर बहुत शर्मिंदगी महसूस होती है और वो अपने माता पिता को सारी सच्चाई बताती है कि ये सब किया कराया उसी का है। क्या ये तूने किया है? हाँ माँ, मुझे लगा जब मेरी शादी हो जाएगी तब तो मुझे जायदाद में से कुछ भी नहीं मिलेगा और सारी जायदाद भैया और भाभी को मिल जाएगी, और इसीलिए मैंने उन दोनों को घर से बाहर निकालने के लिए आपसे चुगली करना शुरू कर दिया और आप दोनों को उनके खिलाफ खूब भड़काया। रीना, ये तुमने बहुत गलत किया है। अरे हमारी जितनी भी जायदाद है उसमें तुम दोनों का बराबर का हिस्सा है। अरे तुम्हें नहीं देंगे तो और किसे देंगे? तुमने ये सोच भी कैसे लिया कि हम तुम्हें कुछ भी नहीं देंगे? जितना करण हमारा बेटा है उतनी ही तुम हो। लेकिन मुझे तुझसे ये उम्मीद नहीं थी रीना, तूने सच में बहुत गलत किया है। मुझे माफ कर दो माँ, जायदाद के लालच में मैं अंधी हो गई थी, लेकिन अभी नहीं, अभी मैं सब कुछ ठीक करूंगी। फिर रीना अपने भाई और भाभी के पास जाती है और उनसे माफी मांगकर उन्हें घर वापस लाती है और इस तरह अंत में पूरा परिवार एक हो जाता है और खुशी से साथ रहने लगता है।